Welcome to next exam. आज है 23 मई 2023 और 23 मई 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में international day of UN peace keepers 2023 कब मनाया गया है? तो अभी 29 मई को international day of UN peace keepers 2023 मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये मनाया क्यों जाता है? तो विश्व भर में शांति और सुरक्षा को बनाए रखने में यूएन शांति संरक्षकों के योगदान को सम्मानित करने के लिए हर साल 29 मई को ये international day of UN peace keepers मनाया जाता है। अच्छा, 1 मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस, गुजरात दिवस और महाराष्ट्र दिवस मनाया गया। 2 मई को विश्व टूना दिवस मनाया गया और विश्व अस्थमा दिवस मनाया गया। 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया गया और इसी दिन वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जारी किया गया। इसमें नॉर्वे टॉप पर रहा। अच्छा, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया 161वें नंबर पर रहा और ये 180 देशों का इंडेक्स है। अच्छा, 4 मई को कोयला खनिज दिवस और अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस मनाया गया। 5 मई को विश्व पुर्तगाली भाषा दिवस और विश्व हाथ स्वच्छता दिवस मनाया गया। 6 मई को इंटरनेशनल नो डाइट डे मनाया गया। 7 मई को विश्व एथलेटिक्स दिवस मनाया गया। 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया गया। 10 मई को अंतर्राष्ट्रीय आर्गानिया दिवस मनाया गया। 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया गया। 12 मई को अंतर्राष्ट्रीय पादप स्वास्थ्य दिवस और अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस मनाया गया। 13 मई को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया। ये साल में 2 बार मनाया जाता है, एक बार मई के सेकंड सैटरडे को और एक बार अक्टूबर के सेकंड सैटरडे को। तो इस बार मई का सेकंड सैटरडे 13 मई को था, इसलिए 13 मई को ये विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया। 15 मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया गया। 16 मई को international day of living together in peace मनाया गया। 17 मई को विश्व दूरसंचार और सूचना समाज दिवस मनाया गया। 18 मई को इंटरनेशनल म्यूजियम डे और विश्व एड्स टीका दिवस मनाया गया। 19 मई को राष्ट्रीय लुप्त प्राय प्रजाति दिवस मनाया गया। 20 मई को विश्व मधुमक्खी दिवस मनाया गया। 21 मई को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस और राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस मनाया गया। 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया गया।
23 मई को विश्व कछुआ दिवस मनाया गया और 24 मई को इंडियन कॉमनवेल्थ डे मनाया गया। तो मई में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तैयब एर्दोगन यानी कि तैयब एर्दोगन किस देश के फिर से राष्ट्रपति चुने गए? तो तैयब एर्दोगन ये अभी तुर्की के फिर से राष्ट्रपति चुने गए। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं तैयब एर्दोगन। हिंदी में इन्हें तैयब एर्दोगन भी कह सकते हैं, इंग्लिश में आप तैयब एर्दोगन भी बोल सकते हो। तो ये तुर्की के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। अब तुर्की, तो ये है मैप में तुर्की। तुर्की की कैपिटल क्या है? अंकारा। तुर्की करेंसी क्या है? टर्किश लीरा। और अब तुर्की के नए राष्ट्रपति तो यही चुन गए हैं, तैयब एर्दोगान। अच्छा, अभी इयोनिस सरमास को ग्रीस का कार्यवाहक प्रधानमंत्री चुना गया। लुडोविट ओडोर ने स्लोवाकिया के केयर टेकर प्रधानमंत्री के रूप में पदभार संभाला है। सैंटियागो पेना ने पराग्वे के राष्ट्रपति का चुनाव जीता और मिगेल डियाज कानेल को दूसरे कार्यकाल के लिए क्यूबा के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय शटलर ने मलेशिया मास्टर्स 2023 का खिताब जीता है? तो एक भारतीय शटलर हैं एच एस प्रणॉय, इन्होंने अभी मलेशिया मास्टर्स 2023 का खिताब जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं भारतीय शटलर एच एस प्रणॉय, इन्होंने एक चाइनीज शटलर को हराकर ये मलेशिया मास्टर्स 2023 का खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जे एच नायक का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो जे एच नायक ये एक लेखक थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये थे प्रसिद्ध लेखक, आलोचक और उपन्यासकार जे एच नायक, इनका अभी निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बांद्रा बरसोबा समुद्री पुल का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? तो बांद्रा बरसोबा समुद्री पुल, इसका नाम अब बी डी सावरकर के नाम पर रखा जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है बांद्रा बरसोबा समुद्री पुल, इसका नाम अब बी डी सावरकर के नाम पर रखा जाएगा। अभी 28 मई को बी डी सावरकर की जयंती थी और इसी दिन नए संसद भवन का उद्घाटन हुआ और 28 मई को ही महाराष्ट्र की चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे ने घोषणा की है कि ये जो बांद्रा बरसोबा समुद्री पुल है इसका नाम बी डी सावरकर के नाम पर रखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में iifa awards 2023 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसने जीता है? तो अभी ऋतिक रोशन ने इस बार के iifa अवार्ड्स में बेस्ट एक्टर का अवार्ड जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जीता है आलिया भट्ट ने। अच्छा, अभी जॉर्जी गोस्पोडिनोव ने टाइम शेल्टर के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीता है। अंजुम मौदगिल को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। लियोनल मेसी ने Laureus sportsman of the year 2023 award जीता है। लंदन में मीरा सियाल को बाफ्टा फेलोशिप मिलने जा रहा है और मारिया स्टेपानोवा ने लेपजिग बुक पुरस्कार 2023 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ली है? तो सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर के रूप में अभी प्रवीण कुमार श्रीवास्तव ने शपथ ली। तो उस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं प्रवीण कुमार श्रीवास्तव, इनको राष्ट्रपति ने शपथ दिलाई है और अब ये नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बन गए हैं। अच्छा, अभी आर दिनेश को 2023-24 के लिए सीआईआई अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। सुमन शर्मा ने यूपीएससी सदस्य के रूप में शपथ ली है। Internet and mobile association of India के नए चेयरपर्सन हर्ष जैन बने हैं। और हर्ष जैन कौन है? ये ड्रीम इलेवन के फाउंडर हैं। अच्छा, एस वैद्यनाथन को मद्रास हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया। बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर के गोविंदराज को चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वोत्तर की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस किन दो शहरों के बीच चलाई गई है? तो गुवाहाटी और जलपाईगुड़ी के बीच पूर्वोत्तर की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस चलाई गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है और इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जी ट्वेंटी भ्रष्टाचार विरोधी कार्य समूह की बैठक कहाँ संपन्न हुई है? तो उत्तराखंड में एक जगह है टेहरी, यहाँ पे जी ट्वेंटी भ्रष्टाचार विरोधी कार्य समूह की बैठक संपन्न हुई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने बॉम्बे हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो अभी रमेश डी धानुका ने बॉम्बे हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं रमेश डी धानुका, इन्होंने अभी बॉम्बे हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। अच्छा, अभी अमरदीप सिंह औजला को भारतीय सेना का नया एमजीएस नियुक्त किया गया है। आईडीबीआई बैंक ने अजय कुम अजय एस पिल्लई को उप प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है। टाटा केमिकल्स ने आर मुकुंदन को अपने एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया और बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर के गोविंदराज ने शपथ ली है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लगाने वाला दूसरा देश कौन सा बना है? तो शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लगाने वाला दूसरा देश बन गया है आइसलैंड। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। पहला देश कौन सा बना था? पहला आयरलैंड बना था और अब शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लगाने वाला दूसरा देश आइसलैंड बना है। अब आइसलैंड बना है तो ये है मैप में आइसलैंड। आइसलैंड की कैपिटल क्या है? रेक्जविक। आइसलैंड की करेंसी क्या है? आइसलैंडिक क्रोना। और आइसलैंड के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? जेटी जोहानसन। कौन है? जेटी जोहानसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला है? तो अभी दामोदर मौजो को सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं दामोदर मौजो, इनको अभी सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चेन्नई सुपर किंग्स के किस खिलाड़ी ने संन्यास की घोषणा की है? तो अभी अंबाती रायडू ने संन्यास की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाड़ी अंबाती रायडू, इन्होंने अभी संन्यास की घोषणा की है। अच्छा, अभी आईपीएल के एक सीजन में 700 रन बनाने वाले सबसे युवा खिलाड़ी शुभमन गिल बने हैं। आईपीएल में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज युजवेंद्र चहल बने हैं। आईपीएल इतिहास में 7000 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी विराट कोहली बने हैं। और आईपीएल में सबसे ज्यादा मैच खेलने वाले विदेशी कप्तान डेविड वार्नर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने 2023 मोनाको ग्रैंड प्रिक्स जीता है? तो अभी मैक्स वर्स्टप्पन ने 2023 मोनाको ग्रैंड प्रिक्स जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं मैक्स वर्स्टप्पन और इन्होंने ही 2023 मोनाको ग्रैंड प्रिक्स जीता है। अच्छा, मैक्स वर्स्टप्पन ने Miami formula one grand prix जीता। सर्जियो पेरेज ने अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2023 जीता। सर्जियो पेरेज ने सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स भी जीता और 2023 बहरीन ग्रैंड प्रिक्स ये मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। और मैक्स वर्स्टप्पन ने ही अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स भी जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नासा को किस ग्रह पर बड़ी नदी होने के संकेत मिले हैं? तो अभी नासा को मंगल ग्रह पर बड़ी नदी होने के संकेत मिले। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब नासा यानी कि National Aeronautics and Space Administration, इसकी स्थापना कब हुई? 1958 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? Bill Nelson.
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में कौन सा देश बेंगलुरु में एक नया वाणिज्य दूतावास स्थापित करेगा। तो अभी ऑस्ट्रेलिया बेंगलुरु में एक नया वाणिज्य दूतावास स्थापित करेगा, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कर्नाटक बैंक ने किसे एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर NEXT EXAM सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने career से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पर Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.